अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और अहम अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। जो लोग सऊदी अरब में रहने वाले अजनबी लोग हैं उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अहम और इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों, अभी बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों, पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में इकामा रिन्यूअल करने के हवाले से नया कानून बहुत ही जल्द लागू कर दिया जाएगा। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही अपडेट किया था कि सऊदी अरब में इकामा रिन्यूअल करने के हवाले से नया कानून शुरू होने जा रहा है, जिसके तहत लोग अपने इकामे को तीन महीने, छः महीने और एक साल के लिए भी रिन्यूअल कर सकेंगे। यानी अगर किसी बंदे के पास एक साल का पैसा नहीं है तो वो अपना इकामा तीन महीने के लिए भी रिन्यूअल कर सकता है। इस हवाले से पांच मिनिस्ट्रियों ने मीटिंग की है और मीटिंग के दौरान ये बातचीत की गई है कि किस तरीके से इस कानून को जो है वो लागू किया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सऊदी कैबिनेट ने इस कानून को अप्रूवल दे दिया है और बहुत ही जल्द ये कानून लागू कर दिया जाएगा। और इस हवाले से मीटिंग वगैरह की जा रही है किस तरीके से ये कानून जो है वो शुरू किया जाए और बहुत ही जल्द इसका डेट का भी ऐलान कर दिया जाएगा, जिसके बाद जो भी अजनबी अपने इकामे को तीन महीने के लिए रिन्यूअल करना चाहते हैं वो तमाम लोग अपने इकामे को तीन महीने के लिए भी रिन्यूअल कर सकते हैं। इसके अलावा छः महीने के लिए भी कर सकते हैं, जबकि जो लोग साल भर का करना चाहते हैं वो तमाम लोग साल भर के लिए भी कर सकते हैं। इस कानून से लोगों को फ़ायदा ये होगा, अगर कोई बंदा किसी कंपनी में काम कर रहा है, मिसाल के तौर पर चौदह मार्च से कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम शुरू होने जा रहा है और कफ़ालत का सिस्टम ख़त्म होने जा रहा है, तो ऐसे में जो भी बंदा सऊदी अरब में अपना कॉन्ट्रैक्ट करके काम कर रहा है, अगर उसका कॉन्ट्रैक्ट का दो महीना बचा हुआ है और अगर वो उस कंपनी में काम नहीं करना चाहता, किसी और कंपनी में जाना चाहता है, तो इस सूरत में वो अपनी कंपनी को बोल सकता है कि मेरा जो इकामा है वो आप तीन महीने का ही रिन्यूअल करें, क्योंकि मैं इस कंपनी में काम नहीं करना चाहता हूँ, इस कंपनी को छोड़कर जाना चाहता हूँ। तो इस सूरत में वो कंपनी वो बंदे का तीन ही महीने का इकामा जो है वो रिन्यूअल करेगी, क्योंकि अगर छः महीने का या साल भर के इकामा रिन्यूअल करती है कंपनी तो फिर उस कंपनी को छोड़ना काफ़ी ज़्यादा लोगों के लिए मुश्किल हो जाएगा और कंपनी भी नहीं चाहेगी कि मेरा बंदा जो है, मैंने जिसका एक साल का इकामा रिन्यूअल किया है, वो मेरी कंपनी को छोड़कर किसी और जगह पर जाए। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया है कि इस कानून में जो डोमेस्टिक वर्कर हैं उनको शामिल नहीं किया गया है, जिसमें सवाक ख़ास हो गए, आमिल मंजिली हो गए, क्योंकि डोमेस्टिक वर्करों के जो इकामे की फ़ीस है वो ऑलरेडी काफ़ी कम होती है, तो इसीलिए उन लोगों को इसमें शामिल नहीं किया गया है। जबकि जो लोग बाहर काम करते हैं, यानी अपने कफ़ील से अलग काम करते हैं, वो तमाम लोग भी अपना इकामा तीन महीने का, छः महीने का और एक साल का रिन्यूअल कर सकते हैं। अक्सर लोगों के पास पैसे नहीं होते हैं तो कभी कभी तो वो एक साल के इकामा रिन्यूअल नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में अब वो कम से कम तीन महीने के इकामा की फ़ीस भरकर और तीन महीने के लिए इकामा अपना रिन्यूअल कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा कानून है। आप बताइए कि आपको क्या लगता है इस कानून के बारे में, अच्छा है या नहीं? मेरे हिसाब से तो काफ़ी अच्छा कानून है, इससे लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा।
अगली अपडेट ये है कि जैसा कि कल रात में मैंने आप लोगों के साथ एक न्यूज़ शेयर किया था, इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि ऐसे सऊदी शहरी जिन्होंने अजनबियों के साथ शादी कर रखा है या फिर ऐसे अजनबी जिन्होंने सऊदियों के साथ शादी कर रखा है, इसमें औरत और मर्द दोनों ही शामिल हैं, चाहे कोई अजनबी मर्द ने सऊदी औरत के साथ शादी किया हो या कोई सऊदी शहरी ने अजनबी औरत के साथ शादी किया हो, तो इन तमाम लोगों को सऊदी अरब से जाने और सऊदी अरब वापस आने की मंजूरी दे दी गई है सऊदी सरकार की तरफ से। ये तमाम लोग सऊदी अरब से जा भी सकते हैं, सऊदी अरब वापस आ भी सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ दोस्तों के मेरे पास सवाल ये आ रहे थे कि भाई क्या डोमेस्टिक वर्कर जो उनके साथ में काम करते हैं उन लोगों को भी परमिशन दी गई है क्या सऊदी अरब जाने और सऊदी अरब वापस आने की? तो आपको बता दें कि इन तमाम लोगों के साथ जो भी डोमेस्टिक वर्कर काम करते हैं, चाहे वो हाउस ड्राइवर हो गए या फिर खद्दामा वगैरह हो गई, उन तमाम लोगों को भी परमिशन होगी कि वो अपने सऊदियों के साथ जो उनके सऊदी मालिक हैं या सऊदी कफ़ील हैं उनके साथ वो सफ़र कर सकते हैं। अगर वो इस वक्त सऊदी अरब से बाहर हैं तब भी वो अपने सऊदियों के साथ वापस सऊदी अरब में एंट्री कर सकती हैं। ऐसे लोगों पर कोई रोक टोक नहीं की जाएगी। अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman का बुध सुबह रियाद के King Faisal specialist hospital and research centre में एक सफल ऑपरेशन किया गया। सऊदी अरब की सरकारी समाचार एजेंसी एसपीए के मुताबिक उन्हें अपेंडिक्स की सर्जरी करवाने के लिए हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया था। शाही परिवार के बयान में कहा गया कि क्राउन प्रिंस का सफल सर्जरी के बाद उन्होंने किंग फैसल अस्पताल को छोड़कर वापस घर आ चुके हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो इनका ऑपरेशन था वो सक्सेसफुल रहा और ये अभी हॉस्पिटल को छोड़कर घर वापस जा चुके हैं। इसकी वीडियो क्लिप भी यहाँ पर जारी की गई है, आप देख सकते हैं। अगली अपडेट ये है कि सऊदी इस्लामिक मामलों की मिनिस्ट्री ने चार इलाकों में छः मस्जिदों को वक्ती तौर के लिए बंद करने का फैसला किया है, क्योंकि इन मस्जिदों में छः नमाजियों में कोरोना वायरस पाए जाने के बाद ये फैसला किया गया है। मिनिस्ट्री ने आगे कहा कि सत्रह दिनों के दौरान टोटल अब तक बंद की गई मस्जिदों की तादाद एक सौ इकतालीस हो चुकी है, जिनमें से एक सौ पच्चीस को साफ़ सफाई और सैनिटाइज वगैरह करने के बाद दोबारा से खोल दिया गया है। तमाम नमाजियों को ये जोर देकर मिनिस्ट्री की तरफ से कहा गया है कि जो लोग भी मस्जिदों में नमाज अदा करने के लिए जाएं वो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि जो भी रूल्स रेगुलेशन जारी किए गए हैं, जो भी नियम कानून बनाए गए हैं, उसकी तमाम लोग पाबंदी करें ताकि मस्जिदों को बंद करने की नौबत न आए।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं, जैसा कि बहुत सारे दोस्तों के सवाल आते रहते हैं कि भाई 14 मार्च के बाद कफ़ालत का सिस्टम ख़त्म किया जा रहा है, कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम शुरू किया जा रहा है, तो ऐसे में जिन लोगों का इकामा ख़त्म है या जिन लोगों का हरूफ है उनके लिए क्या रूल्स होगा, क्या कानून होगा, इस बारे में कोई अपडेट है या नहीं। तो आपको बता दें कि अभी तक सऊदी सरकार की तरफ से इस हवाले से कोई भी अपडेट जारी नहीं की गई है और जैसे ही कोई अपडेट आती है इंशाअल्लाह आप लोगों के साथ अपडेट ज़रूर करेंगे। और उम्मीद है कि जो लोग हरूफ में हैं या जिन लोगों का इकामा ख़त्म हुआ है उन तमाम लोगों के लिए कुछ ना कुछ सऊदी सरकार की तरफ से अपडेट ज़रूर आएगी, क्योंकि कफ़ालत का सिस्टम ख़त्म होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम शुरू किया जाएगा तो तमाम लोग कॉन्ट्रैक्ट के तहत काम करेंगे, तो ऐसे में उन लोगों के लिए भी कोई ना कोई रूल्स ज़रूर लागू किया जाएगा। जैसे ही कोई अपडेट आती है इंशाअल्लाह आप लोगों के साथ ज़रूर से शेयर करेंगे। फ़िलहाल अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है और आगे कोई अपडेट होगी तो इंशाअल्लाह वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर किया जाएगा। तो ये थे दोस्तों सऊदी अरब की कुछ बड़ी अहम खबरें जो आप लोगों के साथ शेयर की गई। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद I like और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सऊदी अरब के हवाले से जो भी ताज़ा तरीन अपडेट और ताज़ा तरीन मालूमात होगी वो आप दोस्तों के साथ शेयर की जाती रहेगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अब तक रखिए अपना ख्याल। ओके, खुदा हाफिज़।